नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे अनहोनी ना हो जाए, जो कि शक्ति की कॉमिक्स है। इसका पहला और दूसरा पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले और दूसरे पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 40 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसकी आगे कहानी को शुरू करते हैं। बात वही थी, मैंने जब जब होनी को अनहोनी में बदलना चाहा तब तक शक्ति ने मेरे काम को बिगाड़ा। मेरे एक साथी को मात करके शक्ति ने बता दिया है कि वो कोई साधारण शक्ति नहीं है। वो मेरे काम को बिगाड़ने हर बार मेरे रास्ते में आएगी, इसलिए इस बार एक बड़ी अनहोनी कर, करने मुझे खुद जाना होगा। इस बात का ध्यान रखकर कि, कि मेरी मटबोर शक्ति से हो सकती है। शक्ति की तैयारी भी यही बता रही थी कि मेरे हाथों मात खाकर अनहोनी चुप नहीं बैठ सकती। चोट खाई नागिन की तरह छटपटाती हुई वो कोई बड़ी वारदात करने की फिराक में होगी। मुझे भारत के चप्पे चप्पे पर नजर रखनी होगी। प्रकाश की गति से उड़ती शक्ति कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक चक्कर पर चक्कर लगाए जा रही थी और आखिर एक चक्कर में शक्ति एक जगह ठिठक की गई। भारतीय मिसाइल सेंटर जिसने शक्ति को ठिठकाया था, जिसमें जिस जिसने शक्ति का ध्यान अपनी तरफ खींचा था और शक्ति सही ठिठकी थी क्योंकि अनहोनी यहीं मौजूद थी। देश के दुश्मनों को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए उन मिसाइलों को यहाँ खड़े रहते समय किसी ने ये सपने में भी नहीं सोचा होगा कि इन मिसाइलों के साथ कोई अनहोनी घट सकती है, ये देश की दुश्मन बन सकती है। ये कोई पागल है जो मिसाइलों की ओर बढ़ रही है, रोको इसे, रोक सको तो रोक लो। आ, आ, गोलियां चला इस पर। गोलियां चलाकर तुमने अपने लिए मुसीबत बुला ली है, ये तुम्हें अपना निशाना बनाएंगी। ओह, इसकी तरफ बढ़ती गोलियों यू टर्न ले रही है। आ, अब वे हमारी तरफ ही बढ़ रहे हैं। ओह नहीं, ये ये गोलियां हमें बीन डालेंगी। आ, आ, अब हम नहीं बचेंगे। अरे बच गए। क, क, कैसे बच गए? मेरे बचाए बच गए। शक्ति, अनहोनी के मुंह से निकला था वो नाम शक्ति। तो तू शक्ति है अनहोनी, तू अनहोनी है ना? कभी हानि थी, होनी थी, आज अनहोनी हुई। वो अनहोनी जिसकी अनहोनियों से तू लोगों को बचाती आई है। अगर तेरा काम अनहोनी करना है तो मेरा काम भी लोगों को बचाना है, लेकिन इसके बाद भी तू नारी है, इसलिए तुझे सलाह देती हूँ, छोड़ दे ये बुरा काम।
बंद कर दे लोगों को अनहोनियों का शिकार बनाना। बंद कर दूं? क्यों बंद कर दूं? क्या लोगों ने मुझे अपना शिकार बनाना बंद किया था? क्या उन्होंने मुझ पर जुल्म जुल, जुल्म ढाना बंद किया था? नारी के बारे में प्रसिद्ध है कि वो हर जुल्म, हर अत्याचार को सहकर भी अत्याचारी नहीं बनती, जुल्म नहीं ढहाती। इस सच्चाई को मत झुटला, समस्त नारी जाति को कलंकित मत कर, भूल जा सब कुछ, बंद कर दे ये तबाही का खेल। नहीं, कुछ नहीं भूल सकती मैं। और आज के बाद सारी दुनिया भी मुझे नहीं भूलेगी, क्योंकि मैं यहाँ मौजूद इन मिसाइलों को भारत के कई शहरों पर गिराऊंगी। अगर तेरे यही विचार हैं तो तुझे मुझसे टकराना ही होगा, क्योंकि मैं नारी जाति को किसी भी हालत में कलंकित नहीं होने दे सकती। तो मुझे रोकना चाहती है शक्ति? नहीं रोक पाएगी, कभी नहीं रोक पाएगी। मुझे तुझे हर हाल में रोकना है और रोक कर ही रहूंगी। नहीं रोक सकती, क्योंकि इस दुनिया की सारी चीजें हैं मेरे दिमाग की गुलाम। ओफ, गजब है इसकी मानसिक शक्तियां। पेड़ पौधे के साथ साथ जमीन की मिट्टी तक उसका कहना मान रही है। इसे तो जल्दी, बहुत जल्दी काबू में करना होगा। ओह, तो अपनी शक्तियों से घातक हथियारों का निर्माण भी कर सकती है। कभी स्वाद चखा है इसका? आज चख। ओह नहीं, मेरे हथियार मेरे ही संहार करने को उतारू हैं। कमाल है, कमाल है। लेकिन इन सब के बावजूद भी मुझे उसे रोकना ही है। मुश्किलों से जूझती और उन्हें अपनों से दूर हटाती शक्ति एक बार फिर अनहोनी के सामने थी। जवाब नहीं तेरा शक्ति, तो मेरे मिसाइल की तरफ बढ़ते कदमों को रोकने आ ही जाती है। चल, ऐसी बात है तो मैं अपने कदमों को मिसाइल की तरफ नहीं बढ़ाती, यहीं खड़े खड़े उन्हें स्टार्ट करने का स्विच दबा देती हूँ अपनी मानसिक शक्तियों से। ओह नहीं, उससे पहले ही मिसाइलों को स्टार्ट करने के स्विच दब गए। शक्ति कुछ समझ पाती उससे पहले ही मिसाइलों को स्टार्ट करने के स्विच दब गए। खट खट। लेकिन अरे ये क्या, मेरे स्विच दबाने के बाद भी मिसाइल छू, नहीं छूटी क्यों? इसलिए क्योंकि कंप्यूटराइज जमाने में मिसाइल जैसी खतरनाक चीजों को चालू करने के लिए एक कोड होता है और वो कोड हर किसी को मालूम नहीं होता। ओह, ऐसा है तो वो कोड यहाँ किसी को तो मालूम होगा।
मैं अपनी मानसिक शक्तियों से उसे ढूंढ लूँगी। ढूंढ लिया। यहाँ की मेन लैब में यहाँ का चीफ वैज्ञानिक मौजूद है। उसे उन मिसाइलों को चालू करने का कोड मालूम है। अपनी मानसिक शक्तियों की मदद से मैं उस कोड को लेने जा रही हूँ। मैं तुझे नहीं जाने दूँगी। अच्छा, कैसे रोकेगी मुझे? ऐसे। मार्वल्स, तू तो अपने शरीर से अपने सैकड़ों रूप सैकड़ों रूप निकाल सकती है, लेकिन क्या फायदा इनका? तेरे ये रूप, तेरे ये रूप भी मुझे नहीं रोक पाएँगे, क्योंकि मैं सिर्फ हवा को अपने पास पहुँचने देती हूँ। मैं, और वो भी इसलिए क्योंकि हवा सांस लेने के लिए जरूरी है। ओह, हवा में मौजूद धूल के कणों ने भी उसकी मानसिक शक्तियों का कहा मानकर मेरे रूप को जकड़ दिया है। यानी अपने रूपों की मदद से भी मैं उसे सफलता प्राप्त करने से नहीं रोक सकती। शक्ति बेबस थी, अनहोनी को सफल होना ही था। मेरे, मैंने हेड, हेड वैज्ञानिक के मस्तिष्क में प्रवेश करके कोड पा लिया है। अब देखती हूँ ये मिसाइल कैसे स्टार्ट नहीं होगी। अब भला मिसाइल को स्टार्ट होने से कौन रोक सकता है? मेरी हर शक्ति उसके सामने बेकार हो गई है, और हो भी क्यों ना, सांस लेने वाली हवा के सिवा वो और किसी चीज को अपने पास पहुँचने ही नहीं देती। एक मिनट, एक चीज उस तक पहुँच सकती है, लेकिन वो चीज यहाँ नहीं मिलेगी। उसे लेने के लिए मुझे कुछ देर के लिए यहाँ से जाना होगा। हालाँकि शक्ति का कुछ देर का समय बहुत ही कम समय था, लेकिन इतना समय भी कहाँ था। ये एंटर किया मैंने कोड, एंटर, और ये चालू हुई मिसाइल। घर। अब विश्व की सबसे बड़ी अनहोनी हिंदुस्तान में होगी, क्योंकि अब मैं ये स्विच दबाने जा रही हूँ जिससे सारी मिसाइलें फायर हो जाएँगी। ओह, ओह, आह, आह। जैसे तेज आंधी में गन्ना झूमकर गिरता है, ठीक वैसे ही अनहोनी का जिस्म झूमकर गिरा ठीक वहां जहां मौजूद थे उस शक्ति के कदम, जिसका सारा जिस्म पसीने से नहाया हुआ था। ओफ, आखिर मैं विश्व की इस सबसे बड़ी मुसीबत को बेहोश करने में सफल हो गई, और मैं ऐसा कर पाई बेहोश करने वाली इस गंधहीन गैस की मदद से, जिससे अस्पताल में उन मरीजों को बेहोश किया जाता है जिनका ऑपरेशन होना होता है।
सफलता के नशे में चूर अनहोनी का दिमाग जब तक उस अनहोनी को समझता, तब तक गैस उसके नर्व सिस्टम पर अपना कब्जा जमा चुकी थी। लेकिन अनहोनी को उसके किए की सजा के रूप में जेल नहीं, बल्कि अस्पताल का बेड मिलेगा, क्योंकि उसके दिमाग से बचने का सिर्फ़ यही तरीका, यही एक तरीका है कि जब तक ये जिए, तब तक इसे बेहोश करने वाली गैस की डोज देकर बेहोश रखा जाए। ये कहानी यही खत्म होती है। मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना। और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां इसको शेयर भी कर देना। Thank you very much video देखने के लिए।